और रैट गाइस कैसे हो उमीद करता हूं सभी लोग अच्छे होंगे तो आज कुछ नया करने वाले और वो नया करने वाले इनके साथ आप देख सकते हैं यहापर हमारे पास दो बीयर बोटले इस बीयर बोटल के उपर हमने आप एक छोटा सा छेद कर रहा है जिसके अंदर ह हमने यहां पर एक फ्यूल लगा रिक है को हमने कुछ इस तरीके से alt इस रहा देंहें év को उसके बात बाते अंदर कि उसके उपर से इस नहीं पार से किस तरीके से लगा दें के आप देख सकते हैं और फिर बाद में हम इस बारूद भरिवी बोटल के अंदर इस फ्यूल को आग जलादेंगे और उसके बाद में देखने वाले कि इसके साथ क्या होने वाला है हमें खुद को नहीं पता सें इसके अंदर क्या होने वाल है आपको पता है تو कमेंट कर दिए और चैनल पर पहले बार आयां चैनल को सब्सक्राइब कर दिए वीडियो को लाइक कर दिए और जल्दी से आप ऐसा कुछ भी मत करना यार तो चले जल्दी से सेटप को कुछ इस तरीके से लगा ने सकें अंदर जल्दी से बारुद भरते उसके बार देखते क्या होता यह होई कि ईससible एस देख सकते हमारे में लगा दिया यह रही हमारी पूरी करें विए प्राइप हमने बना लगाने की तो चले जल्दी से आग लगाते और 123 करके यहां से भाग जाते हैं उसके बाद देखते हैं कि इनका क्या होता है लगा दू वट तू थ्री कि अग्याइस काफी ज्यादा हवा चल रही है यहां पर क्या चले पुम्हण पेंग्याव लेग्यान लोगा लगा उप्यूण हो गा झाल झाल कर देख चुकी है काफी जादा घरम हो चुकी है और उपर वाली बोटल भी यहां से पूरा का पूरा जो बारूट का एक दम से धुवा निकला था उस दुवें की मजद से तारीकी की हो चुकी है और एक बोटल जो है पूरी फूड चुकिया आप पर इसके काफी हादें तुकड़े भी बहुत दूर दूर जा चुके हैं अब देखा है था कि किस तरह के से यह बोटल जो फूटी थी आर एक दम से धीरे से फट बतलब जिस तरीके से वियाई पी में दमाका होता है ना उस तरीके से इसमें दमाका नहीं हुआ वाई बिल्कुल भी नहीं हुआ बस इसमें से जो बारूत का फ्रेशर था ना बोटल को हमने लगा रहा था जैसे फ्रेशर था बस नीचे से कांच के बोटल फेटी और सारा बारूत जल गया बस इतना ही इस वीडियो में हुआ है तो जलिए हम यहां से इन कांच को हटा लेते हैं और होप आपको छोटी सी यह मज़ा आगा मज़ा है तो क्या करना वीडियो को लाइक करना चैनल पर पहले बारा है चैनल को सब्सक्राइब करना और हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टोपिक के साथ नए एपिसोड में तब तक ले जैहिंद